RJD एक बार फिर एक ऐसी अहम बिंदु पर घिर कर रह गई है कि मछली की तरह तड़फड़ा रही है, लेकिन जुबान पर कुछ बयान सूझ नहीं रहा। यह सवाल, ये बातें हम इसलिए उठा रहे हैं या कह रहे हैं क्योंकि तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव दोनों के द्वारा एक ऐसा कांड किया गया है जिसको लेकर लगातार बीजेपी अब हमलावर हो गई है। हालांकि बीजेपी के पास दूसरा कोई काम भी नहीं बचा है, लेकिन जवाब तो देना पड़ेगा, ऐसा हुआ क्यों? नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. RJD समर्थकों के लिए तो अच्छी खबर नहीं कही जाएगी। RJD समर्थक कई सवाल इस खबर पर भी उठाएंगे, लेकिन जो हकीकत है वो हम कहां लेकर जाएंगे वो भी आपके सामने ही तो लाएंगे। हकीकत यह है कि लालू के बड़े लाल सरकारी बैठक में, सरकारी मीटिंग में अपने जीजा के साथ दिखाई देते हैं और उसके बाद बवाल मच जाता है। ऐसा ही कुछ कारनामा लालू के छोटे लाल और बिहार के नए नवेले डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी करते हैं, अपने सलाहकार के साथ दिखाई देते हैं सरकारी बैठकों में और फिर उनको लेकर के भी सवाल उठने लगते हैं। इसके बाद उठ रहे सवालों को ढकने के लिए RJD के तरफ से ऑफिशियल RJD के ट्विटर हैंडल से, माफ कीजिए ट्विटर हैंडल ही नहीं बल्कि फेसबुक से भी, फेसबुक वॉल पर भी पोस्ट किया जाता है और उसमें बीजेपी के मंत्रियों के कार्यक्रम में, बैठकों में उनके बेटे और उनके सहयोगी के साथ साथ उनके परिवारजनों की होने की पुष्टि कर दी जाती है। इसके बाद फिर यह खेल आगे बढ़ता है, आरोप और प्रत्यारोप वाला जब आगे बढ़ता है तो बीजेपी इसे सिरे से खारिज करती है और बताती है कि जिस मीटिंग में जिस बात को लेकर के आरोप लगाया जा रहा है दरअसल वो कार्यक्रम सरकारी था ही नहीं। देखिए आप अपने स्क्रीन पर पहले RJD के द्वारा क्या कुछ हुआ उसकी तस्वीरें, ये जो तस्वीरें हैं तेज प्रताप यादव अपने जीजा के साथ इस तस्वीरों में आपको साफ-साफ दिखाई दे रहे होंगे। इसके बाद एक तस्वीर जो है वो तेजस्वी यादव और तेज प्रताप दोनों के हम दिखा रहे हैं, दोनों के जो लाल सर्कल में है। तेजस्वी वाले मीटिंग में उनके सलाहकार संजय सिंह नजर आ रहे होंगे, वहीं तेज प्रताप वाली मीटिंग में लाल सर्कल में जो है उनके जीजा नजर आ रहे होंगे। इन्हीं दो तस्वीरों को लेकर के काफी कुछ बवाल हुआ और उसके बाद कह लीजिए कि RJD और बीजेपी एक बार फिर से आमने सामने हो गई। लेकिन यह क्या, RJD और बीजेपी के आमने सामने होने के बाद भी बातें हद तक नहीं सुलझ पाया, क्योंकि लगातार बीजेपी के द्वारा अभी भी सवाल उठाए जा रहे हैं। ऐसे में बीजेपी तमाम अपने ऊपर लग रहे आरोपों को खंडित करते हुए बहुत कुछ कह रही है। ऐसे में आपको बताते चलें कि संजय जायसवाल ने भी एक पोस्ट डाला है और वो पोस्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा। इस पोस्ट में संजय जायसवाल क्या कुछ लिखते हैं, अब जरा वो पढ़कर हम आपको सुना देना चाहते हैं।
संजय जायसवाल के फेसबुक वॉल से लिया गया यह पोस्ट है जिसमें साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है, अंग्रेजी का एक शब्द हिंदी भाषा का भाग बन चुका है, वह शब्द है थेथरोलॉजी। राष्ट्रीय जनता दल के तथाकथित नेतागण इसमें प्रकांड विद्वान हैं। इस तस्वीर को आप खुद देखिए और समझिए। राजद नेताओं को अंग्रेजी पढ़ने नहीं आती है, पर इस तस्वीर को आप जरा गौर से देख लीजिए। आम जनता जरूर पीछे का बैनर देख सकती है। साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि यह कोई सरकारी कार्यक्रम नहीं बल्कि बिहार इंडस्ट्री एसोसिएशन का इंटरैक्टिव सेशन है। अब उसमें पीछे किसी का बेटा खड़ा है या किसी का बेटा साथ जा रहा है तो क्या ऐतराज है। वैसे ही एक दूसरी तस्वीर वायरल की जा रही है जिसमें बिहार के माननीय मंत्री को उनकी पत्नी के साथ उनका कार्यकाल में बुके लिए हुए दिखाया गया है। इन तस्वीरों के साथ यह समझा जा, जा रहा है कि नेताजी का बहनोई या नेताजी का व्यक्तिगत मित्र किसी भी सरकारी बैठक में भाग लेने का हकदार हो जाता है। राजद की नई नई सरकार बनी है, इसलिए लोग ऐतराज कर रहे हैं। तीन महीने के भीतर जब अपहरणकर्ताओं का फोन मंत्रियों के आवास से आने लगेगा तब इन सब बातों की चर्चा ही समाप्त हो जाएगी। आपको बता दें कि इसमें नीचे जो राष्ट्रीय जनता दल का हमने आपको पोस्ट दिखाया, एक बार फिर से आप देख लीजिए। राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा एक पोस्ट किया गया, उसमें लिखा गया है, केंद्रीय मंत्री श्री अश्विनी चौबे का बेटा अर्जित शाश्वत उनके साथ मीटिंग में मौजूद रहता है। क्या सुशील मोदी इस पर कुछ बोलेंगे? सत्ता जाने से बौखलाए और अपनी ही पार्टी पार्टी में दूर फेंक दिए गए बेचारे सुशील मोदी जी का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। उन्हें त्वरित इलाज की सख्त जरूरत है। लेकिन जिस कार्यक्रम का हवाला यह RJD के हवाले से दिया जा रहा है, RJD के फेसबुक वॉल से दिया गया है, दरअसल वो कार्यक्रम सरकारी था ही नहीं, यह बातें बीजेपी बता रही है। लेकिन आपको बता दें कि बीजेपी ने इसमें एक बड़े ही अच्छा सवाल पूछा है। RJD के लिए यह एक तौर पर सबक हो सकता है और उम्मीद है तेजस्वी यादव ने सबक लिया भी होगा। तेजस्वी यादव अपने सलाहकार के साथ बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, ठीक ऐसा ही तेज प्रताप यादव अपने बहनोई के साथ बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, मजरा यह नहीं है, बल्कि मसला यह है कि अगर बीजेपी ने पीछे जो जो किया है अगर वही करना था तो फिर बीजेपी ही बेहतर थी। आपको तो इसलिए सरकार बनाने का मौका मिला ताकि आप बिहार के लिए बेहतर करेंगे। अगर जो कांड बीजेपी ने किया है वही कांड करने आप भी आए हैं, फिर तो हमें तीसरा ऑप्शन तलाशना पड़ेगा। जो बीजेपी के बीजेपी को चारों खाने चित करने की नीयत से बिहार भर में घूमकर तेजस्वी यादव ऐलान कर चुके हैं कि आएंगे तो छा जाएंगे, चुपचाप ललटेन छाप का नारा देने वाले अब इन सब सवालों पर चुप कैसे रह सकते हैं। तो तेजस्वी यादव को रणनीति बतानी होगी, और बताएं या ना बताएं बनानी जरूर होंगी, जिससे उनके पिता और माता के शासनकाल पर लग रहा एक शब्द जो अब कह लीजिए कि शापित शब्द बन गया है जंगल राज, वो खत्म हो जाए। और तेजस्वी यादव के लिए ये मौका सबसे बेहतर है, इससे बेहतर मौका अब लालू के लाल को नहीं मिलने वाला है। देखना है आगे क्या कुछ होता है, क्योंकि अब तक जो कुछ भी हुआ है वो तो RJD के पल्ले नहीं पड़ा है, लेकिन अब जो कुछ भी हो रहा है वो सब कुछ RJD के हवाले से RJD के लिए बेहतर हो रहा है। अगर ऐसे में सब बेहतर करेंगे तो और चार चांद लग सकता है, नहीं करेंगे तो चाचा चौधरी भी बनकर रह जाएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही रहने दीजिए, आगे होगी फिर मुलाकात। नमस्कार।